नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल में kisan bharti में। जी हाँ किसान भाइयों, आज हम खड़े हैं uttar pradesh के मटिहा गांव, जिला fatehpur में। आज मैं आया हूं एक ऐसे किसान भाई के पास जिन्होंने अपना पूरा योगदान machhli palan में दिया है। जी हाँ भाइयों, आज का ये कार्यक्रम machhli palan पे है। जानेंगे हम अपने उन किसान भाइयों से किस तरीके से उन्होंने machhli palan किया और किस तरीके से इससे अपनी आमदनी और जीविका चला रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं आप machhli palan करते हैं, आप अपना नाम बताइए हमारे दर्शकों को और अपनी बताइए कि आप कब से machhli palan कर रहे हैं।
जी। जी। हम machhli palan एक साल से कर रहे हैं।
आपका नाम?
मेरा नाम हिमांशु सिंह है।
जी हिमांशु जी, आपको कब रुचि आई machhli palan में?
हम मतलब हमने काफ़ी प्रोग्रेस किया, देखा लोगों को, इससे मतलब बेनिफिट हमें पता चला। काफ़ी सारे लोग बताते हैं कि machhli palan से मतलब फ़ायदा होता है हमारा और आ, मतलब इसको हम जैसा भी जो भी जैसा हमें लगता है वैसे हम अपना पालन करते हैं। इससे हमें फ़ायदे भी होते हैं, बेनिफिट भी होता है, लॉस नहीं होता हमारा। इसको हम बेचते भी हैं, बेचने के बाद ये जाती भी है, बाहर से व्यापारी भी आते हैं, ले जाते हैं, आते हैं।
machhli palan से पहले आप क्या करते थे?
machhli palan से हम कुछ नहीं, सिर्फ पढ़ाई करते थे। जी।
तो मतलब आप एक स्टूडेंट हुआ करते थे, उससे बाद आपने machhli palan चालू किया।
जी जी जी। जी, हम एक स्टूडेंट थे, हम काफ़ी मतलब सारे लड़के थे, उनके पापा लोग मतलब बताते थे, जैसा जैसा बताते उसी में हमारी भी रुचि आई, तो हमने भी स्वयं का अपना तालाब खुदवाया। खुदवाने के बाद हमने मछली डाला, एक बार निकाला भी, उससे हमें कोई लॉस नहीं हुआ, हमारा फ़ायदा ही फ़ायदा हुआ है।
अच्छा, आप बताएंगे हमारे दर्शकों को कि आपके इस तालाब में इस समय कौन सी मछलियां हैं?
इस समय हमारे तालाब में मांगुर मछली पड़ी हुई है। जी।
ये मछली क- कितना मतलब कहाँ से लाते हैं आप इसका बीज और ये कितने दिन में तैयार हो जाती है?
जी, ये सारा बीज हम कलकत्ता से लाते हैं। कलकत्ता फार्म है, फार्म हाउस है, वहाँ से कलकत्ता से मतलब पोस्ट करके लाते हैं। जैसे भी होता है, गाड़ियों से, व्यापारियों से, वो हमें दे जाते हैं, वही अपना ले जाते हैं।
तो एक मछली जैसे आप लाते होंगे तो अ, कितनी, हमारे दर्शकों को ये बताइए कि मिनिमम कितनी मछलियाँ लानी पड़ती हैं और मछली का भाव क्या पड़ता है आपको?
जी। जी जी, मछली मतलब मिनिमम हम कम से कम एक कुंटल डालते हैं, उसका समथिंग भाव पैंतीस हज़ार पड़ता है बच्चों का। उसके बाद जब ये जाती हैं तो केजी में जाती हैं, कम से कम जैसा भी निकलता अपना जो भी हुआ दस कुंटल पंद्रह कुंटल ऐसा जाता है, तो उसमें फ़ायदा भी होता है हमें। भाई हम ए, मतलब एक के जी बच्चा लाते हैं, एक के जी में हमें समथिंग दो सौ बच्चे मिलते हैं, उसमें जब वो तैयार होते हैं तो दो सौ किलो निकलते हैं जाके।
अच्छा, तो अब हम ये जानना चाहेंगे आपसे कि इसमें आप मौसम का कितना बड़ा हाथ होता है आपके machhli palan में?
मौसम का मतलब गर्मियों में थोड़ा प्रॉब्लम होती है और तो किसी मौसम में कोई परेशानी नहीं होती, सिर्फ ठंडी में थोड़ा बच्चा प्रोग्रेस होना रुक जाता है।
जैसे हमने लोगों से सुना है, लोग डरते हैं machhli palan करने से क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि तालाब में अगर एक मछली मर जाएगी उससे दूसरी मछलियाँ भी मर सकती हैं और उससे इफ़ेक्ट होता है, बाकी मछलियाँ शायद अच्छे से पल ना पाएँ, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी जी। जी। मछलियाँ मतलब ये जो मछली हम पालते हैं इसमें कोई मछली मरने से मतलब कोई परेशानी नहीं होती है। दूसरे को कोई इन्फेक्शन नहीं होता, कोई दिक्कतें नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती। वो मछली जो ख़त्म होगी वही बस दिक्कत करेगी।
जैसे किसी मछली को कोई बीमारी हो गई या फिर कोई बीमारी आपके तालाब में पैदा हो गई तो उससे आप किस तरीके से आगे आगे फ्यूचर में जाके उसको समाधान करते हैं?
जी जी। जी जी जी। उसको जैसे भी इसमें दिक्कतें हो जाती हैं कभी कभी इनमें दाग पड़ जाते हैं मछलियों में, उसको मतलब हम निकालते हैं, निकालने के बाद फ़ोटो लेकर वो मतलब व्यापारियों को देते हैं तो हमें दवा ला कर देते हैं, वो हम डालते हैं इसमें। तो उससे उसका मतलब जो भी होता है, जैसा भी होता है, वो सही होता है।
अब इन मछलियों को चारा क्या दिया जाता है, ये खाती क्या हैं?
ये तो नॉन वेज खाती हैं मतलब जैसे कचरा जैसे मतलब इसका दाना भी आता है वो खाती हैं, प्रोटीन वो डालते हैं और फल फ्रूट भी खाती हैं ये, और जैसे कचरा होता है मुर्गे का, बकरे का, वो सारा खाती हैं ये।
और ये इस मछली में जैसे आपने अभी पालना चालू किया है तो एक दिन में आपको कितना खर्चा आ जाता है इन मछलियों पे?
जी जी। एक दिन में हमें समथिंग कम से कम दो हज़ार रुपये खर्च आ जाता है। जैसे जैसे प्रोग्रेस होती है, बढ़ती है, घटती हैं, जैसे जैसे बढ़ती जाती है वैसे वैसे बढ़ता जाता है।
दो हज़ार। जैसे आप यहाँ से अभी आ, किसी मछली को बाहर बेचेंगे, आपकी पूरी लागत आई अपने एक सीज़न में जितनी लागत, तो आपको कितना profit होता है जब आप सारी मछलियाँ बेच देते हैं?
जी। जी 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 जी। जी, हम जैसे हमें पूरे ईयर में मतलब पाँच लाख का लॉस हुआ हमारा तो समथिंग हमें इसमें profit होता है छः लाख, दस लाख, सात लाख, ऐसे जैसे जैसे मछलियाँ होती हैं वैसे वैसे वो होता है उसमें।
हमारे किसान भाइयों को ये बताइए, क्या हर कोई ये अपने खेत में तालाब खुदवा के करा सकता है क्या?
जी जी, सब कोई करवा सकता है, इसमें कोई रोक नहीं, कोई सरकार वो भी नहीं लगाती है, मतलब एकदम बराबर चलता है, कोई भी करवा सकता है। इसके लिए तो सरकार इस समय पैसे भी दे रही है, सत्तर सत्तर हज़ार रुपये तालाब खुदवाने के लिए, प्रोग्रेस करने के लिए दे रही है। मछली पालन के लिए।
तो सरकार की तरफ से और और क्या क्या आपको सुविधाएं मिली हैं?
हमें सरकार से बहुत सारी सुविधाएँ मिली हैं, जैसे मछली पालन के लिए हमने डाला था तो वो हमें मिला है। उसके बाद क्या कहते हैं, हमें बहुत सारे खाद बीज खेती में हर चीज़ मतलब बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, बहुत सारा सिस्टम मिलता है हमें सरकार से।
जैसे कि किसी और हमारे किसान भाइयों को आ, इसके बारे में सीखना हो तो वो कहाँ से सीखें और अपने आप को आगे बढ़ा सकें?
जी। अपने इसमें बढ़ाने के लिए कोई प्रोग्रेस नहीं करना है, ये तो मतलब सरकार की सुविधाएँ हैं, सुविधा दे रही सरकार, स्वयं से दे रही है मछली पालन के लिए, मतलब उसमें पैसे भी दे रही है और मतलब उसकी ट्रेनिंग भी दे रही है, महीने महीने दो दो महीने के लिए बुलाती है, जाते हैं लोग जो मतलब फार्म डालते हैं मछली के, वो भी जाते हैं वहाँ मछली पालन मछली पालन के लिए लखनऊ जाते हैं, कानपुर जाते हैं, इलाहाबाद जाते हैं, जैसे जैसे होता है वैसे वैसे जाते हैं।
जी हाँ किसान भाइयों, जैसा कि आपने देखा, हमारे ये किसान भाई अपना जीवन मछली पालन से बहुत अच्छे तरीके से चला रहे हैं और कामयाबी को हासिल कर रहे हैं। इन्होंने एज ए छात्र अपना जीवन चालू किया था, पर आज वो मछली पालन की दिशा में गए और एक अच्छी ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं। अगर आपको इन भाई से बात करना है और आप इन किसान भाई से और भी कुछ जानना चाहते हैं तो kisan bharti के थ्रू आप इनके बारे में पता कर सकते हैं और और भी जानकारी इनसे ले सकते हैं। अगर आपको हमारा ये कार्यक्रम पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कैमरा पर्सन दिव्या सिंह के साथ शुभम सिंह की रिपोर्ट, kisan bharti.